नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में नई भर्ती के बारे में हम बताने वाले हैं, वो बताने वाले हैं बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से। जी हाँ दोस्तों, बीएसएफ में बम्पर भर्ती निकली है हेड कांस्टेबल के पदों पे, करीबन 1200 पदों पे ये वैकेंसी निकली है जिसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। इस भर्ती के बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले से लेकर लास्ट तक आप पूरा वीडियो देखें ताकि आप इस वैकेंसी से अपडेट रह सकते हैं और इसमें आप आवेदन किस प्रकार से कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस रहने वाला है, किस प्रकार से रिटन एग्जाम होगा, पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें इसकी वैकेंसी के बारे में, तो टोटल जो वैकेंसी निकली है वो निकली है एक हज़ार बहत्तर पोस्टों पे, यानी करीबन ग्यारह सौ पदों पे ये वैकेंसी निकली है। हेड कांस्टेबल के पद है इसमें। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दो पोस्ट है जिन पे वैकेंसी निकली है उनके आप नाम देख सकते हैं। रेडियो ऑपरेटर फर्स्ट पोस्ट है और सेकंड है आपकी रेडियो मैकेनिक। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल के लिए दो सौ उनसत्तर सीट है और अदर के लिए थर्टी वन है। इसके अलावा जो रेडियो मैकेनिक वो जनरल में तीन सौ उनपचास है, ओबीसी के लिए वन फिफ्टी वन है और अदर के लिए चौपन है, एससी के लिए एक सौ छियालीस है, एसटी के लिए सेवन टू। ये वैकेंसी है। यहाँ पे आप टोटल वैकेंसी देख सकते हैं, रेडियो ऑपरेटर की तीन सौ है और रेडियो मैकेनिक की सात सौ बहत्तर वैकेंसी है। यहाँ पे आप एज लिमिट देख सकते हैं, अठारह से पच्चीस साल आपकी एज होनी चाहिए और जो आपकी एज की गणना है वो बारह छः दो हज़ार उन्नीस से की जाएगी। अब यहाँ योग्यता की हम बात करें तो आपकी जो योग्यता है क्लास ट्वेल्थ यानी बारहवीं पास होनी चाहिए और इसके साथ ही आपकी पीसीएम सब्जेक्ट में आपके एग्रीगेट साठ प्रतिशत अंक होने अनिवार्य है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में तीनों में आपके साठ प्रतिशत मार्क्स होने जरूरी है इसमें आप APPLY करने के लिए। और जो रेडियो मैकेनिक है उसके लिए जो है वो है टेंथ आपकी हाई स्कूल होनी चाहिए, उसके साथ आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए या आपने कंप्यूटर डिप्लोमा कर रखा है जिसमें आपके डीपीसीएस है या कोपा है या फिर जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स से आपने कोई आईटीआई कर रखी है, डिग्री कर रखी है तो भी आप इसमें रेडियो मैकेनिक में APPLY कर सकते हैं। जो ट्वेल्थ है वो रेडियो ऑपरेटर की योग्यता है और जो रेडियो मैकेनिक उसके लिए आपकी टेंथ प्लस आईटीआई या आपके इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर से आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप इसमें APPLY कर सकते हैं। फिजिकल के बारे में अगर बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल के लिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन होनी चाहिए। चेस्ट अगर आ, मेल की बात करें तो अस्सी से पिचासी आपका नॉर्मल चेस्ट होना चाहिए, फुलाव सहित सॉरी। रनिंग में आपको यहाँ पे बता दूं कि आपकी डेढ़ किलोमीटर दौड़ होने वाली है जिसमें आपको 6.5 मिनट का समय मिलेगा। महिलाओं के लिए 800 मीटर की रनिंग होगी इसमें। लॉन्ग जंप जो मेल के लिए वो 3.65 मीटर का होगा और फीमेल के लिए 9 फीट की होगी। हाई जंप आपका एक, एक पॉइंट दो मीटर का होगा मेल के लिए और तीन फीट होगा फीमेल के लिए। इस प्रकार से आपका फिजिकल लिया जाएगा।
इस वैकेंसी में। अब हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने जो है ये कलेक्ट किया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन से डेट वगैरह, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है इसलिए मैंने शॉर्ट में आपको ये जानकारी दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन अप्रैल 2019 में रिलीज किया गया और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लास्ट डेट है आवेदन करने की वो 12/6/2019 है। 12/6/2019 तक आप लास्ट आवेदन इसमें कर सकते हैं और लास्ट पे करने की डेट भी 12/6/2019 है। एग्जाम डेट यानी जो एग्जाम होगा फेज वन का वो ऑफलाइन होगा, मैं आपको बता दूं दोस्तों। और जो एग्जाम डेट है वो है 28/7/2019। 28/7/2019 को ऑफलाइन आपका फेज वन का एग्जाम होगा। और जो फेज सेकंड यानी जो फेज सेकंड है पीईटी होती है सेकंड में, यानी रिटर्न पहले होगा उसके बाद फिजिकल होगा। जो फिजिकल स्टार्ट होगा वो होगा 9/10/2019 से। और उसके बाद आपका जो फेज सेकेंड ही है वो स्टार्ट होगा आपका, जिसमें आपके जो रिटर्न से संबंधित एग्जाम होगा, जिसमें निबंधात्मक एग्जाम होगा वो होगा 24/11/2019 को। और फेज थर्ड जिसमें मेडिकल लास्ट में जो टेस्ट होता है वो होगा आपका 30 जनवरी 2020 में, यानी कि दो, जनवरी 2020 तक ये वैकेंसी कंप्लीट होगी, जिसमें तीन फेज चलेंगे, उसके बाद ही आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट होगा। एप्लीकेशन जो आप फॉर्म फिल करोगे तो आपको जनरल ओबीसी के जो कैंडिडेट है उन सभी के लिए सौ रुपये आपका जो फॉर्म फीस लगेगी। एस सी एस टी के कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं है, आप फ्री में आप आवेदन कर सकते हैं। आपको आप इसके साथ ऑनलाइन जब आवेदन करते हैं या ऑफलाइन करते हैं तो आप क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड किसी से भी या नेट बैंकिंग से आप आवेदन कर सकते हैं, पेमेंट दे सकते हैं। तो आई होप ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।